नमस्कार, BIZ Tak में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है ईशा मालवी। आज बाजार से जुड़े दो अपडेट्स के बारे में हम बात करेंगे, दोनों ही आपस में जुड़े हुए हैं। Sensex और निफ्टी ने आज अपना ऑल टाइम हाई छू लिया है। साथ ही HDFC Bank जो देश का सबसे बड़ा बैंक है उसमें भी आज तेजी देखने को मिली है। इस पूरे मामले के बारे में हम बात करेंगे प्रवीण सर से। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
जी।
सर, आज तो पहली खबर तो हम HDFC पे जाएंगे कि HDFC Bank में आज हमको भयंकर तेजी देखने को मिली है, जिसकी वजह से पूरा बैंक निफ्टी जो है वो चढ़ा हुआ है।
जी।
सर, तो सर HDFC में ही तेजी क्यों आई है?
हम्म हम्म। HDFC में तेज़ी की वजह एक रिपोर्ट है कि जो MSCI का ग्लोबल इंडेक्स है, MSCI EM index है, उसमें HDFC Bank का वेटेज बढ़ने की बात कही जा रही है।
हम्म हम्म
अभी MSCI EM index में HDFC Bank का वेटेज 3.8% है।
जी।
कहा यह जा रहा है, एक नुवामा की रिपोर्ट आई है ब्रोकरेज हाउस की, उन्होंने कहा है कि ये बढ़ के डबल हो सकता है, 7.2% से 7.5% तक ये हो सकता है।
हम्म
और इसकी वजह से जो HDFC Bank है उसमें 3.2 बिलियन से लेके 4 बिलियन डॉलर तक का इनफ्लो बहुत तेजी से आ सकता है।
हम्म जी।
तो ये वो खबर है जिससे इन्वेस्टर्स में एकदम से उत्साह का माहौल है, एकदम जश्न का माहौल है और HDFC Bank के शेयरों में ताबड़तोड़ खरीदारी है और वो खरीदारी बढ़ के पूरे के पूरे जो बैंकिंग सेक्टर है उसके शेयरों में दिखाई दे रही है।
जी। जी। जैसे सर ने हमको बताया कि HDFC Bank के शेयरों में आज तेजी देखने को मिली है, इसके पीछे पीछे जो है सारे ही शेयर्स में बैंकिंग के जितने भी शेयर्स हैं उनमें तेजी देखने को मिली। ICICI, Axis और कोटक बैंक तीनों में ही दो दो फीसदी के आसपास की तेजी देखने को मिली। तो इन लोग इन तीनों बैंक्स ने भी HDFC को बहुत अच्छा सपोर्ट दिया है, साथ ही बैंकिंग सेक्टर को भी ओवरऑल बहुत अच्छा सपोर्ट मिला है इससे।
जी। HDFC का तो 3% शेयर चढ़ा है जी, और अपने बावन वीक का नया उसने fresh high भी बनाया है।
जी जी बिल्कुल। हाँ हाँ जी।
और समझने वाली बात एक और है यहाँ पे कि HDFC Bank ऐसा शेयर है जो पिछले एक डेढ़ साल से ना इन्वेस्टर को रुला रहा था।
हम्म।
इन्वेस्टर्स बड़े परेशान थे कि यार देश का सबसे बड़ा बैंक बन गया, जब HDFC limited और इसका मर्जर हुआ तो इतना बड़ा बैंक बना, इतना बड़ा लोन बुक है उसकी, सबसे बड़े बैंकों में SBI के टक्कर का बड़ा बैंक है, प्राइवेट सेक्टर का तो सबसे बड़ा बैंक है, उसके बावजूद शेयर नहीं भाग रहा।
जी। हम्म। हम्म।
शेयरों में क्या होगा ये लेके इन्वेस्टर्स बड़े परेशान थे, लेकिन अब ऐसा लग रहा है कि इसका दौर अब आ गया है HDFC Bank के शेयर का।
जी। अब HDFC से जुड़ी बड़ी खबर ये भी है कि जून तिमाही में FIIs की जो Shareholding थी वो पचपन दशमलव पाँच चार फीसदी से घटकर चौवन दशमलव आठ तीन फीसदी हो गई है। FIIs का हिस्सा जो घटा है उससे MSCI में वेटेज बढ़ने का अनुमान है, इस वजह से भी हमको तेजी देखने को मिली है सर।
हम्म बिल्कुल।
और जो आपने जो बताया जैसे कि इनफ्लो जो है तीन तीन बिलियन से चार बिलियन आने का इनफ्लो है, तो इसके वजह से ओवरऑल जो है हमको HDFC के शेयरों में आज रॉकेट तेजी देखने को मिल रही है।
हम्म बिल्कुल।
अब उसी के बूते मार्केट भी एकदम रॉकेट की स्पीड से चला। आज Sensex ने 80,000 का अपना नया हाई बनाया है, साथ ही निफ्टी ने भी अपना ऑल टाइम हाई नया टच कर लिया है आज। तो सर इस पर आप अगर अपनी कोई राय देना चाहें।
बिल्कुल अस्सी हज़ार पे पहुंच गया Sensex, पहली बार है, अंदाज़ा नहीं लगा रहे थे कोई कि इतना तेज भागेगा, लेकिन HDFC Bank ने अकेले बूते पूरा मार्केट को आज खींच दिया है।
जी। जी।
ये एक बड़ी खबर है। इन्वेस्टर्स ने आज एक आज ही आज में लाखों और करोड़ों रुपए का जो है प्रॉफिट आज उनको हुआ होगा।
प्रॉफिट।
शाम तक डेटा आएगा कितना एग्जैक्ट प्रॉफिट है, बट मार्केट जरूर नए हाई पे पहुंच गया है।
हम्म। जी।
HDFC जो पीछे लेगार्ड था अब वो फ्रंट रन फ्रंट फुट पे आके खेल रहा है, तो ये इन्वेस्टर्स के लिए एक बड़ी अपडेट है, बड़ी खबर है।
हम्म। जी। बिल्कुल। तो इस वीडियो में हमने आपको बताया कि HDFC Bank के शेयर ने जो तेजी देखी उससे बाजार ने अपना ऑल टाइम हाई बनाया। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और बिजनेस जगत की तमाम जानकारियों के लिए बने रहिए BIZ Tak के साथ।